मधुमेह, शुगर, Diabetes की बीमारी से आज देश और दुनिया के करोड़ों लोग पीड़ित। बढ़ते हुए तनाव, शारीरिक श्रम के अभाव और बिगड़ती हुई जीवन शैली से हमारा पेनक्रियास कमजोर पड़ जाता है। उसको नियंत्रित करने के लिए यदि आप योग का आश्रय लेते हैं, ये आपके लिए दो दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होगा। एक तो Diabetes आपकी ठीक होगी और Diabetes के कॉम्प्लिकेशन से आप बचेंगे। Diabetes को कंट्रोल करने के लिए कपालभाति और मंडूकासन दोनों ही बहुत ही उपयोगी हैं। कपालभाति Diabetes के रोगियों को 15 से 20 मिनट रोज अवश्य ही करना चाहिए। कपालभाति अनुलोम विलोम के साथ साथ मंडूकासन Diabetes के रोगी 3 से 5 बार करें, ये उनकी सेहत के लिए बहुत ही जरूरी है। Diabetes के रोगियों के लिए जरूरी है कि जो ज़्यादा मीठे फल हैं वो ना खाएं। हाँ, पपीता थोड़ा खा सकते हैं, सेब थोड़ी मात्रा में ले सकते हैं और जामुन और अमरूद आदि फल भी ले सकते हैं। जो खट्टे फल हैं वो थोड़ी मात्रा में खा सकते हैं। शरबत Diabetes के रोगियों को नहीं पीना चाहिए। Diabetes को कंट्रोल करने के लिए प्रकृति आपकी बहुत मदद करती है। आप मधुनाशिनी का सेवन कर सकते हैं, दो दो गोली खाली पेट सुबह शाम मधुनाशिनी का सेवन करें। खीरा, करेला, टमाटर का जूस बना करके पिएं। एक खीरा, एक करेला, एक टमाटर, और इसको जो है मिक्सी में डाल करके अथवा जूसर से इनका जूस निकालें और एक, एक कप या एक, एक, एक ग्लास आप सुबह शाम इसको पी सकते हैं। इसमें 7 फूल सदाबहार के साथ पत्ते नीम के भी आप डाल सकते हैं। Diabetes के लिए मेथी का पानी भी बड़ा उपयोगी होता है। मे-, अंकुरित मेथी दाने भी आप ले सकते हैं। प्रकृति में जो भगवान ने जड़ी बूटियां हमें वरदान के रूप में दी हैं और ऋषियों ने उनके बारे में जो हमें ज्ञान दिया है, उसका यदि हम सही उपयोग करते हैं तो निश्चित रूप से Diabetes और Diabetes के कॉम्प्लिकेशन से हम बच सकते हैं।